आज जी कर मेरिकल कॉलिज की पूर प्रिंसिपल संदीब घोश की पॉलिग्राफ टेस्ट का दूसरा सेशन पूरा अब टेस्ट की कमपाइंड रिपोर्ट का इंतजार कर रहे हैं सीपियाई आज जी कर कॉलिज में हुई खत्ना का नया वीडियो सामने आया नौ अगस का सेमिनार हॉल का वीडियो दिखाई दे रहा के वारल वीडियो पर पुलिस की सफाई एका सेमिनार हॉल के संबंधित हिस्से को रखा गया वहाँ पर सुरक्षित वीडियो सुरक्षित रखने का दावा किया जा रहा है पुलकाता रेप मज़र केस को लेकर चातर संगत्नों ने मार्च की आके पुलिस ने रैली की पर्मिशन माप लोगों को नहीं दी है एडिज लॉयन ओर्डर मरोज बर्मा का बयान साबने आया केंद्रे मंतरी सुकांत मजुमदार का बयान बंगाल के चातर शांतिपूर तरिके से जता रखी हैं विरोध फिर उसमें बाधा डालने का क्या मतलब है चातरों का आंदोलन गैर राजनी तिक है टीम्जी नेता कुलार खोश बोले विजपी, सीपीम, कौमरे सब एक है पशिम मंगाल में अशांति फैलाने के लिए तीनों दल साथ आये हैं रेप मरकेस में अब सीबी आई को देना है जवाग केंद्रे मंतरी सुकान मजुमदार ने की लेडी रॉक्टर के फरिशनों से मुलाकात मधिला रॉक्टर के घर जाकर दीपक जलाया मजुमदार ने लोगों से की देश की बेटी की याद में एक दिया जलाने की अपिर पशिमंगाल बाल अधिकार आयो की एडवाइजर अनन्या चक्रवर्टी का बयान लाश को लेकर राशनीती हो रही है एक महिला को टार्गिट किया जा रहा है मम्ता का इस्तीफात चाहता है अपोजिशन जम्मो कश्मीर विदान स्वाचुनाव के पहले फेज के लिए नमांकर दाकिल करने का आज आखरी दिन है पहले फेज में 24 सीटों पर 18 सितंबर को डाले जाएंगे वोट 4 अक्तूबर को आएंगे नतीजे जम्मो कश्मीर विदान स्वाचुनाव के लिए कॉंगिस से जारे की 9 अमीदवारों की पहली लिस्ट दोरों से गुलाम एहमद मीर और बनिहाल से विकार रसूल वानी को टिकट दिया किया से जम्मो कश्मीर विदान स्वाचुनाव में कॉंग्रस नैशनल कॉंफरेंस के बीच सीटों को लेकर समझाथा हो चुका है 50 सीट पर नैशनल कॉंफरेंस दो 32 सीट पर लड़ेगी कॉंग्रस पार्टी 6 सीट पर फ्रेंडली फाइट होगी सीट शेरिंग समझाथे की बाद नैशनल कॉंफरेंस नेता उमर अब्दुल्ला का बयान कॉंग्रस को ए एंट सी के खोशना पत्र पर नहीं है कोई आपत्ती सरकार बनेने पर लाएंगे स्तारजा नियुलितम कारिक्रप सीटों के बटवारे को लेकर कॉंग्रिस के साथ सहमती बनेने के बाद नैशनल कॉंफरेंस ने फिर जारी की अपनी लिस्ट 18 उम्मिदवारों के नाम का ऐलान किया थे जमु कश्मीर के लिए बीजेपी ने पहले फेस की 15 उम्मिदवारों का ऐलान कर दिया है बाकि दो चरंट की लिस्ट वापस ले ली है निर्मल सिंग कविंद्र गुप्ता का इसमें टिकट काटा क्या थे मैबूबा मुफ्ती की बेटी इलतिजा मुफ्ती आज बिजबेहडा सीट से दाखिल करेंगे अपना नामांकन पुलगाम सीट से सीपीम उम्मिदवार एमवाई तारिगामी भरेंगे परचा कश्मीर में चुनाब जीतने के लिए कौंग्रेस पाकिस्तान और हिजबुला के साथ भी कर सकती है गटबंधन केंद्रिय मंतरी जितन राम माजी का ये बड़ा बयाद हर्याणा चुनाब को लेकर कौंग्रेस का मंतर जारी उम्मिदवारों के चयन को लेकर आज भी कौंग्रेस की स्क्रीनिंग कमीटी की बैटक दूस्ते दिन जारी रहेगी कल कई सीटों पर बात नहीं बढ़ी हर्याणा में एक अक्टूबर को होने वाले चुनाब की तारिक को आगे बढ़ाए जाने पर आज आएगा चुनाब आयो का फैसला बीजेपी और जेजेपी ने चिठी निक कर तारिक आगे बढ़ाने की मांग की हर्याणा में जेजेपी और आजाद समाज पार्टी के बीच घट बंधन की आज होगी खोशना दुश्यंत चोटाला और चंदरशेकर आजाद करेंगे अईलान बीच से पच्चिस सीट कर चुनाब लग सकते चंदरशेकर आजाद आई एन लडी चीफ अभई चोटाला का बीजेपी और कॉंगरेस पर बार बोले दोनों को इस बार हर्याणा की जनता जवाब देगी और इसकीम पेंशन लागू करने का वादा भी किया महराज के सिंदु दुर्ग में चत्रपती शिवाजी महराज की प्रतिमा धही प्रधार्मत्री मोधी ने पिछले साल 4 विसंबर को एक किले में 35 कीट उची मूर्ति का अनावरन किया था चत्रपती शिवाजी महाराज की प्रतिमा ढहने के बाद प्रशासन में हड़कम भै इंडियन नेवी का बयान भी सामने आया जार्ज के लिए बनाई गई हितनी मरम्मत करने के निटेश्टी ये काई सिंदो दुर्ग में मूर्ती गिल्ने की खत्ना पर गर्माई महाराश्ट की राजनीती उद्धव गुट के सांसत संड्य राउत ने पी डवलूडी मंत्री के स्टीफे की मांगी सिंदो दुर्ग हाथ से पर असद उद्धीन ओवैसी ने एंट्री नी कहा शिवाजी की 35 फीट उची मूर्ती का गिरना मोधी सरकार के बनाए गए बुनियादी धाचे की खट्या गुर्वत्ता की मिसाल है अमेरिका के राश्ठापती जो बाइडन ने किया पी एम मोधी को फोन पी एम मोधी ने किया यूक्रेन यात्रा का जिक्र कहा बाचित से ही शांती का निकलेगा रास्ता भारत करेगा पूरा सह्यू बाचित में मोधी और बाइडन ने दोनों ने बाग्लादेश के हालाद पर चर्चा की और चिंता जाहिती बाग्लादेश में हिंदू समाज की सुरक्षिया सुनिश्चित करने पर दोनों ही नितावने सुर्थिया बांगलादेश में हिंदों पर हो रहे अत्या चार के मुद्दे पर C.M. उगी का बड़ा बयान सामने आया उन्हें ने कहा कि हम बटेंगे तो कटेंगे, एक रहेंगे तो सुरक्षित रहेंगे बांगलादेश जैसी गलती यहां पर नहीं होनी चाहिए CM योगी के बटेंगे तो कटेंगे वाले बयान का अखिलेश आदम ने निंदा की है कहा जिमेदार लोगों को दर नहीं फैलाना चाहिए मदपदेश के CM मोहन यादब का बड़ा बयान वोने भारत में रहना है तो राम कृष्वनी की जय कहना हुगा CM मोहन यादब के राम कृष्वनेट बोली भगमान राम और कृष्वनी का नाम अपनी गंदी राजनीती के लिए इस्तिमाल ना करें लक्नों में बियास्पी राष्ट्रे कारकारणी की बैठक आज होने वाली है बियास्पी की राष्ट्रे अध्यक्ष, यूपी उप्चुनाव और चार राजो की विधानसवा चुनाव पर भी किया जाएका मन्त माराष्ट्रे नाव को लेकर महाविकास अगारी के नेताओं की बैठक कुई, बड़े भाई की भूमिका में रहेगा उद्धबगुट, ठाने और मुंबई की सीट को लेकर मीटिंग में चच्चा बीजेपी सांगसद कंगनर नौट के किसान अंदोलन पर दिये गए विवादित बयान पर घमासान जारी है, राहूल गांदी ने कहा सांगसद का ये बयान बीजेपी की किसान विरोधी लीती का एक और सबूट दिली शराब घोटाला, CBI केस में, A.C.M. अर्विंद केजरिवाल के आज न्याई किरासत खत्म हो रही है, रावोजवेन्य कॉर्ट में केजरिवाल को आज किया जाएगा पेश बियारस नेता के कविता की जमानत याचिका पर आज सुप्रिम कॉर्ट में होगी सुनवाई, हाई कॉर्ट ने एक जुलाई को कविता की जमानत याचिका खारिश कर दी थी बद्रापूर के स्कूल यौन शुशम केस में बॉम्बे हाई कॉर्ट आज दोपह धाई बज़े करेगा सुनवाई SIT की को अपनी रिपोर्ट भी देनी है हाई कॉर्ट ने स्वता संग्यान लिया थे ब्रेट नॉइडा में लूट पार्ट करने वाले चार बद्माशों से पुलिस की मुद्भेड देवला और दोगिक चौकी इलाके में एंकाउंटर हुआ है दो दिन पहले बद्माशों ने लूट की वारदात को अंजाम दिया था अमरी सर में एनराई पर फाइरिंग करने वाले दो शूटर्स एंकाउंटर में घायल हुए हैं पॉलिस पर फाइरिंग करके भागने की फिराग में थे पॉलिस ने बद्माशों को खोश्यारपुर से गिरफतार किया मेरट के लोहिया नगर्थानाक शेतर में गुई पचास लाग की डगायती में खुलासा हुआ पॉलिस ने तीन बद्माशों को गिरफतार किया के मुट भेड के दौरान एक बद्माश को बोली भी लगी माधिपदेश के चिंद बाड़ा में आपसी विवाद में एक शक्स की हत्या की गई है लाठी से पीट पीट कर हत्या की गई वारदात का विडियो सोशल मीडिया पर वाइरल पोलिस ने दर्ज किया हत्या समेट कई धराओं में मुकत्म वियार के मुझणफरपुर में मगिला ने मा की ममता को शल्मिसार किया प्रेम प्रसंग के चलते तीन साल की बच्ची की हत्या की टीवी सीरियल देखकर हत्या का पूरा फ्लैन तयार किया था मुरदबाद में रिटाइर बैंक मैनेजर की हत्या का खुलासा हुआ आपसी विवाद के चलते हत्या की गई थी एक और बैंक मैनेजर ने मगिला और अपने दोस्त के साथ मिलकर वारदात को अंजाम दिया यूपी के संभल में पूलिस ने तीन यूवकों को अरेस्ट किया गए पूलिस भरती फरिक्षा का पेपर बेचने के नाम पर ठगी किया करते थे पेपर लेक की अफ़वा पहला कर यूवाओं को गुम्रा कर रहे थे हापटर में मोवाईल गुम होने की शिकायत लेकर था ने पहुचे यूवक से जलेवी की डिमांड की गई शिकायत की बाद होमगार्ट जवान सस्पेंड कर दिया घिया है शिकायत फतर पर मुहर लगाने के एवख़ में मुणशी ने जलेवी की मांग जृ मल्यालम फिल्म अंदस्टी में एक्क्रिस के आरोपू पर केरल के राजिपाल आरिफ मुहमत का वयान कहा मामले में राजभवन को शिकायत मिलेगी तो होगी कारवाई बीजेपी नेता वीम मुर्ली धरन बोले एसाइटी का गठन कर मामले को कमजोर करने की कोशिश हो रही है मामले में शामिल लोगों को बचाने की कोशिश कर रही है सरकार जारकण के कई इलाकों में मैसूस किये गए हैं भुकम के जटके संथाल परगना के दुमका समेट कई जिलों में बीती राथ भुकम पागिया बारा बचगर 49 मिनट पर ही लिठर दूँ मुंबई के कालबा देवी इलाके में हादिसा हुआ दिवार भै जाने से दो लोगों के मौत की खबर है हादसे में एक शक्स गमी रुप से खाईल पी हुआ है सुचना के बाद रेस्ट्यू टीमों ने शुरू किया राहत बचाव का कारी यूपी के बहराईश में भेडिये का आतंक दिखाई दिया छे महीने के बाद भीतर छे बच्चों की जाली मैसी तैसिल के कई गाउं में दैशत का माहौल है लोगों ने वन विभाद से लगाई भेडिये को पकड़ने के गुहार दिल्ली जेनियो में चात्रों की हर्ताल जारी है चात्र संग अधक्ष की तबियत दिगडी चात्र वृत्ती राशी बढ़ाने समेथ कई मागों को लेकर भूख हर्ताल कर रहे हैं चात्र आंधर प्रदेश में भीशन सड़ा खाथसा हुआ नैशनल हाईवे पर कंटेनर और कार की टकर हो गई हास्तों में पार्च लोगों की मौत हुई है मिर्तिकों में कार्ट सवार चार और कंटेनर चालक की जान गई गुचरात में स्टैट्यू ओफ यूनिटी की पास सरदार सरोवर बांध फुल हो गिया के हर और पानी दिखाई दी रहे भारी बरसात की वज़व से उफान पर न दिया आहिमडबाद के कई हिसों में भारी बारिश का सितम जारी है सडकों पर भरा कई फीट तक पानी पानी में डूबी गारियां दिखाई दी जल भराब से बढ़ी लोगों की परेश्ण फारी बारिश की वज़े से एहमने बाद के कई इलाके जल्मंद हो गए हैं सडकों पर नावे चलती भी दिखाई दी पानी में फसे इलाके के लोगों ने नाव चलाया हेलमेट सरकिल में दिखा तालाब जैसा मनसर मोर्वी में ट्राक्टर समें दस लोग पानी में बहे NDRF और SDRF की टीम ने मौके पर पहुच कर चाल लोगों का रेस्ट्यू किया अब भी कई लोग लापता बताई जा रहे बत्रासर द्वारका तक जन्माश्टमी का जश्म है द्वारकाधीश महराज के दर्बार में जुटे हज़ारों की संख्या में शधालू जन्माश्टमी के मौके पर रंग विरंगी लाइटों से मंदिर को सजाएगा जन्माश्टमी पर गुरकनात मंदिर पहुचे सीम योगी आदितिनात गुरकनात मंदिर के गर्ब ग्रे में विधिविधान से पूजा अर्चिना की जन्माश्टमी पर पटना के स्कॉन मंदिर में जुटी भीड आन्यांतरित भीड को कंट्रोल करने के लिए फुलिस को मशकत करनी पड़ी जन्माश्टमी को देखते वे मंदिर पहुचे हज़ारों शर्थालू